आज हमको दीने की चट्नी बना रहे हैं इसके लिए हमें चाहिए मेंट जो यह मैं अपने गार्डन से लेकर आई हूँ हूँ मैं दो टाइप की मेंट से लेकर आई हूँ एक है बैजल और एक गार्डन मेंट थोड़ी सी धनिया इनको हम छॉब कर लेंगे यह ब्लेंडर में हम डाल के इनको हम ब्लेंड कर लेंगे बैजल मेंट यह थोड़ा सा गार्डन मेंट और इसमें हम चार-पांच क्वेशनर्स डालेंगे चार-पांच बदाम और लेसन के यह आदा मेनेज हो आपने अगर पूरा लेना है तो आप पूरा भी ले सकते हैं लेमन के जूस हम तकरीब बन लेंगे एक बड़ा चमच सबस मिर्च में यहां पर आदी यूज कर रही हूं आप पूरी भी यूज कर सकते हैं मैं इसकी यह स्यूज निकाल नहीं आपने अगर स्यूज नहीं निकालने आप जैता भी कर सकते हैं या कम भी कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको हम ब्लेंड कर देंगे और फिर बाद में इसमें हम जोगर्ट और नमक डाल के इसलेंगें कर सकते हैं इसमें इसमें जोगर्ट पी ठाल देते हैं मैं ग्रीक योगर्ट टेरी हूं आप कोई भी ले सकते हैं यह क्रीमी है मुझे अच्छा लगता है तो हम ग्रीक यूज करें हम इसमें जटनी डाल दें मिक्स कर लें और इसमें नमा पे डाल दें हम इसमें एक छोटी चमच का थीसरा इसा डाल रही हूं आप अपनी टेस के में उताव मेला काम डालें इसको मिक्स करेंगें अब हमारी चटनी त्यार होगी है इसको आप अकोड़ों के साथ स्नैक्स के साथ सर्फ करें अमीद है आपको मेरी वीडियो पिसान आई होगी प्लीज सिब्सक्राइब करें आइक करें और दोंस्तों के साथ शेयर करें है ऱक्टनी करें दोनी कोई चाहिव ड्यत्काई